स्टूडेंट्स का ओपी सर स्टडी चैनल में हार्दिक स्वागत है। मैं ओम प्रकाश राजपुरोहित आपका इस चैनल में स्वागत करता हूँ। आपने पूर्व वीडियो देखा जो कि present simple tense part one था, जिसके अंदर हमने present simple tense की पहचान के बारे में और पॉजिटिव सेंटेंस को बनाने के बारे में अध्ययन किया था कि पॉजिटिव सेंटेंस कैसे बनाए जाते हैं। आशा है आप सभी ने उसको ध्यानपूर्वक देखा होगा और वाक्य बनाने का अभ्यास भी किया होगा। आज हम negative sentence को बनाने के बारे में बात करेंगे कि किस प्रकार से negative sentence बनाए जाते हैं। देखिए, negative sentence यानी नकारात्मक वाक्य, इनको बनाने के लिए के लिए एक फॉर्मूला लगेगा। जैसे सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद डू या डज का प्रयोग करेंगे, जो कि present simple tense की हेल्पिंग वर्ब है। हर Tense की एक हेल्पिंग वर्ब होती है, सहायक क्रिया होती है। यहाँ पर present simple tense की जो हेल्पिंग वर्ब है वो है डू और डज। तो सब्जेक्ट के बाद हम डू या डज का प्रयोग करेंगे, उसके बाद नॉट लगाएंगे, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे और ऑब्जेक्ट का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब देखिए किस टाइप से करेंगे। अब देखिए डू कहाँ लगेगा और डज कहाँ लगेगा। तो देखिए यहाँ पर यदि सब्जेक्ट, हमारा जो सब्जेक्ट है आई, वी, यू, दे अथवा कोई भी बहुवचन प्लूरल नाउन हो तो वहाँ हम डू का प्रयोग करेंगे। ठीक है, और यदि ही, शी, इट या सिंगुलर है, एक वचन है, तो डज का प्रयोग करेंगे। तो इस प्रकार से हमें ध्यान रखना है, इन सब्जेक्ट का ध्यान रखना है, इनको ध्यान में रखते हुए डू अथवा डज का प्रयोग करना है। फॉर्मूले को दिमाग में रखना है, उस हिसाब से वाक्य का निर्माण करना है। अब देखिए किस टाइप से होगा, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे पहला उदाहरण है, वह चाय नहीं पीता है। ठीक है, अब सब्जेक्ट की जगह हम लगाएंगे ही। अब उसके बाद ही आया है तो आएगा डज नॉट। अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी ड्रिंक और फिर आएगा ऑब्जेक्ट टी। तो इस प्रकार बन गया he does not drink tea. एक बात यहाँ पर ध्यान देने की है कि अब वर्ब के पीछे एस अथवा ई एस का प्रयोग नहीं होगा। ठीक है, अब डू और या डज का प्रयोग होने के उपरांत हमें डू एस अथवा ई एस का प्रयोग नहीं करना है। बस ये बात विशेष रूप से ध्यान रखनी है। एस और ई एस वर्ब के पीछे केवल जो एफर्मेटिव सेंटेंस थे, पॉजिटिव सेंटेंस थे, उनके अंदर ही होता था, इसमें नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं।
लड़के स्कूल नहीं जाते हैं। सब्जेक्ट हो गया बॉयज़, लड़के। अब बहुवचन है इसलिए डू का प्रयोग होगा, do not go to school. तो इस प्रकार से सब्जेक्ट हो गया डू नॉट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट आ गया। तो इस प्रकार से हमें वाक्य बनाने हैं, ठीक है। अब देखिए, यदि डू नॉट को हम अलग अलग लिखते हैं, परंतु यदि दोनों को समेकित रूप से साथ साथ लिखना चाहें तो इसका शॉर्ट फॉर्म होता है डोंट, ठीक है। जैसे मैं यह पसंद नहीं करता हूँ, तो आप ऐसे भी बोल सकते हो I do not like it, अथवा आप ऐसे भी बोल सकते हो आई डोंट लाइक इट. तो दोनों एक ही बात है। तो डू नॉट को शॉर्ट में हम डोंट के रूप में लिख सकते हैं। इसी प्रकार डज नॉट को शॉर्ट में यदि हम साथ में लिखना चाहें तो डजेंट के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। तो डजेंट, डू नॉट का डोंट, डज नॉट का डजेंट। तो इस प्रकार हमें negative sentence बनाने हैं। उसके बाद देखिए हम interrogative sentence को बनाने के बारे में बात करते हैं। इंट्रोगेटिव का मतलब है प्रश्नवाचक, ठीक है। यदि कोई प्रश्न पूछना है तो हम उसे किस प्रकार से बनाएंगे वो हम यहाँ जानेंगे। तो interrogative sentence दो तरह के होते हैं। हम interrogative sentence को दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। पहले वो इंट्रोगेटिव जो यस या नो वाले हैं, दूसरे वो इंट्रोगेटिव जो डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होते हैं। अब देखिए यस या नो वाले का क्या मतलब है। यस या नो वाले वे प्रश्न हैं जिनका उत्तर हम हाँ या ना में दे सकते हैं, और डब्ल्यू एच वाले वे प्रश्न हैं जिनका उत्तर हम हाँ या ना में नहीं दे सकते। जैसे कि अगर आपसे कोई पूछे क्या तुम चाय पीते हो, तो आप कहोगे हाँ मैं चाय पीता हूँ, या फिर आप कहोगे नहीं मैं चाय नहीं पीता हूँ। इस प्रकार, या फिर सीधे आप जैसे पूछा कि क्या आप चाय पीते हो, तो आप कहोगे यस या फिर कहोगे नो, तो आपका ये जवाब पूरा माना जाएगा। तो इस प्रकार ऐसे क्वेश्चन जिनका उत्तर हम हाँ अथवा ना में दे सकते हैं उन्हें यस नो वाले क्वेश्चन कहा जाता है। और जहाँ पर हाँ ना देने से काम नहीं बने बल्कि उसका कोई एक्सप्लेन करना हो, वहाँ डब्ल्यू एच वर्ड वाले क्वेश्चन होते हैं। तो देखिए यस नो वाले क्वेश्चन कैसे बनाए जाते हैं, सबसे पहले ये समझते हैं। यस या नो वाले क्वेश्चन देखिए, तो first type of interrogative sentence is yes no type को इंट्रोगेटिव। इसमें देखिए क्या करना है। देखिए जब भी हम interrogative sentence बनाएंगे यस नो वाले, तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे। सबसे पहले किसका प्रयोग करेंगे, हेल्पिंग वर्ब का। और प्रेजेंट सिंपल के अंदर जो हेल्पिंग वर्ब है वो कौन सी है, डू और डज। तो हमें सबसे पहले डू और डज का प्रयोग करना है सबसे पहले। अब वो सब्जेक्ट के अनुसार होगा। सब्जेक्ट ऊपर जैसे बताया आपको कि कौन से सब्जेक्ट होने पर डू का प्रयोग होगा और कौन से होने पर डज का होगा, तो उसी के अकॉर्डिंग ये काम करेगा। तो सबसे पहले हम डू या डज का प्रयोग करना है।
उसके बाद हम सब्जेक्ट लगाएंगे, सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और वही बात है यहाँ पर एस और ई एस का प्रयोग नहीं होगा। उसके बाद ऑब्जेक्ट और उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह यानी क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। तो इस प्रकार से ये बनेगा यस नो वाला क्वेश्चन। जैसे उदाहरण के द्वारा समझे तो जैसे क्या तुम दौड़ते हो, तो यहाँ पर देखिए पहले तो ये डिसाइड करना है कि ये प्रश्न किस टाइप का है। क्या तुम दौड़ते हो, अब विचार करिए कि क्या इसका उत्तर हम हाँ अथवा ना में दे सकते हैं। तो आप पाएंगे कि हाँ, हम इसका उत्तर हाँ या ना में दे सकते हैं, या तो हम हाँ कहेंगे या ना कहेंगे। तो यहाँ पर देखिए ध्यान देने की बात है, ये जो क्या लिखा है इसके लिए आपको व्हाट नहीं लिखना है, क्योंकि चूंकि ये हाँ ना वाला प्रश्न है, यस नो वाला क्वेश्चन है, तो हमें इस फॉर्मूले से इसको बनाना है। तो सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे। अब चूंकि यहाँ पर सब्जेक्ट है यू, तुम, तो आ, ये हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी डू, ठीक है। सबसे पहले हम डू या डज में से किसका प्रयोग करेंगे, डू का प्रयोग करेंगे। उसके बाद सब्जेक्ट की जगह लगाएंगे यू, यू आ जाएगा। उसके बाद वर्ब की जगह लगा देंगे रन। अब यहाँ चूंकि कोई ऑब्जेक्ट है नहीं तो फिर ये वाक्य पूरा हो गया। उसके बाद हम इंट्रोगेटिव, ये इंट्रोगेशन मार्क, क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। तो इस प्रकार से बन गया डू यू रन, क्या तुम दौड़ते हो। दूसरा उदाहरण है, क्या रमीला भोजन पकाती है, ठीक है। तो यहाँ पे वही यस नो वाला है, इसका उत्तर आप हाँ अथवा ना में दे सकते हैं। तो चूंकि रमीला जो कि हमारा सब्जेक्ट है वो एक वचन है, इसलिए हम हेल्पिंग वर्ब डज लगाएंगे सबसे पहले। सब्जेक्ट आएगा रमीला, फिर आएगी वर्ब कुक और फिर फूड। यहाँ पर एस ई एस का प्रयोग नहीं होगा क्योंकि डू डज का हो गया, और फिर क्वेश्चन मार्क। तो इस प्रकार से ही हो जाएगा डज रमीला कुक फूड, इस प्रकार से हो गया क्या रमीला भोजन पकाती है। तो इस प्रकार से हम यस नो वाले क्वेश्चन हल करते हैं, उस वाक्य को बनाते हैं। दूसरे टाइप के जो हमारे इंट्रोगेटिव सेंटेंस होंगे वो होंगे डब्ल्यू एच वर्ड वाले। डब्ल्यू एच वर्ड क्या होते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड क्या होते हैं, सबसे पहले आपको ये समझना है। ज़्यादातर विद्यार्थियों को इस बात की जानकारी होगी डब्ल्यू एच वर्ड क्या होते हैं। जैसे व्हाट, व्हाट यानी क्या, ऐसे वर्ड जो डब्ल्यू एच से शुरू होते हैं, प्रश्न बनाने के काम आते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड कहलाते हैं। जैसे व्हाट है, व्हेन है, वेयर है, वाई है, तो ये बहुत सारे डब्ल्यू एच वर्ड है। तो आपको ये ध्यान में होने चाहिए और मैं भी आगे बता दूंगा आपको कि डब्ल्यू एच वर्ड कौन से हैं, क्या है। फ़िलहाल इनको बनाने का समझते हैं। जैसे देखिए अब इसका क्या फॉर्मूला रहेगा, यस नो वाले जो इंट्रोगेटिव है अपने सामने सेम टू सेम फार्मूला रहेगा। फ़र्क बस इतना है कि सबसे पहले यहाँ पर हम डब्ल्यू एच वर्ड का यूज़ करेंगे, उसके बाद वही हेल्पिंग वर्ब डू और डज, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट आएगा। वो का सेम पैटर्न रहेगा, केवल इसमें यह है कि सबसे पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड का यूज़ करेंगे।
उदाहरण द्वारा समझते हैं। देखिए पहला उदाहरण हम लेते हैं, तुम क्या खेल, तुम क्या खेलते हो। अब पहले तो इस बात पे विचार करिए कि क्या इसका उत्तर हम हाँ अथवा ना में दे सकते हैं। तो इस पर आप जब देखिए कि तुम क्या खेलते हो, इसका उत्तर हम ये नहीं कह सकते कि हाँ या ना, क्योंकि यहाँ पर स्पेसिफिक रूप से पूछ रहा है कि तुम क्या खेलते हो, मतलब कौन सा गेम खेलते हो। तो इस प्रकार से कुछ विशेष आंसर की यहाँ आवश्यकता है। तो यहाँ पर यस नो वाला तो है नहीं, तो इसके लिए हम डब्ल्यू एच का यूज़ करेंगे। तो अब क्या के लिए सबसे पहले क्या, क्या के लिए इंग्लिश का जो वर्ड है, डब्ल्यू एच वर्ड है, वो होता है व्हाट, ठीक है ना, व्हाट यानी क्या। तो सबसे पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड की जगह व्हाट लगा देंगे, फिर डू डज में से प्रयोग करेंगे। अब चूंकि सब्जेक्ट तुम है, यू है, तो यह आएगा डू, फिर आएगा सब्जेक्ट यू और फिर प्ले, तो व्हाट डू यू प्ले, इस प्रकार से ये वाक्य बनेगा। दूसरा है तुम वह क्यों रोती है, वह क्यों रोती है। तो यहाँ डब्ल्यू एच वर्ड है क्यों, अब क्यों को कहते हैं वाई, तो वाई आ जाएगा डब्ल्यू एच वाई, वाई, उसके बाद डू डज में से अब सब्जेक्ट शी है तो इससे डज आएगा, फिर आएगा शी और वीप, तो वाई डज शी वीप। तो इस प्रकार से ये interrogative sentence बनेगा। तो बाकी जितने भी डब्ल्यू एच वर्ड है, भले वो व्हाट हो, वेन हो, वेयर हो, वाई हो, और भी विच है, हाउ है, हाउ मैनी, हाउ मच, उनमें क्या होगा, डब्ल्यू एच वर्ड आएगा, उसके बाद डू और डज का प्रयोग होगा। परंतु यहाँ पर एक विशेष बात ध्यान देने योग्य है, वो ध्यान दीजिएगा कि जब हु का प्रयोग होगा, हु का मतलब होता है कौन या किसने, ठीक है। यदि प्रश्न में प्रश्न की शुरुआत कौन से हो रही है तो हु के साथ डू या डज का प्रयोग नहीं करना है अपने को, ये बात थोड़ी ध्यान रखनी है, विशेष रूप से ध्यान रखनी है। उदाहरण द्वारा समझते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए पहला उदाहरण है, कौन खेल खेलता है, कौन खेलता है, कौन खेलता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हु का प्रयोग करेंगे। अब डब्ल्यू एच वर्ड आ गया, लेकिन यहाँ पर हम डू डज का प्रयोग नहीं करेंगे। अब सीधे इसको देखिए, हु को किस रूप में अपने को यूज़ करना है, एज ए सब्जेक्ट इसको यूज़ करना है, एज अ सब्जेक्ट। जैसे सब्जेक्ट आता था पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर, तो यहाँ पर देखिए वाक्य को ध्यान से आप देखिए, <clears throat> कौन खेलता है। अब इस वाक्य से क्या लगता है कि जो हमारा कर्ता है, हमारा जो सब्जेक्ट है, वो क्या होगा, एक वचन होगा कि बहुवचन होगा। अब चूंकि यहाँ लिखा है देखिए कौन खेलता है, इसका मतलब कर्ता एक वचन होगा, खेलता है। अगर बहुवचन होता तो होता कौन खेलते हैं, लेकिन यहाँ लिखा है कौन खेलता है, इसका मतलब एक वचन है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट आ गया हु, और उसके बाद आ गया प्लेज, वो पॉजिटिव सेंटेंस की तरह हो गया, एस ई एस का प्रयोग यहाँ पर हुआ है। ये हु का थोड़ा मामला अलग है, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। दूसरा देखिए, तुम्हें कौन जानता है, तो सीधी सी बात वही हु का प्रयोग हुआ सबसे पहले। उसके बाद जानना को नो कहते हैं, तो अब यहाँ जानता है एक वचन प्रतीत होता है तो नोज हो गया और यू, हु नोज यू, तो ये हु वाला केस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो उसके बाद देखिए आपकी आ, आपकी जानकारी के लिए, आपकी हेल्प के लिए ये डब्ल्यू एच वर्ड का पूरा ये पूरे लिखे हुए हैं आपके सामने, इनको थोड़ा पोज करके या स्क्रीनशॉट लेके आप इनको देख सकते हैं। तो देखिए हु का क्या मतलब है, हुज का क्या मतलब है, whom, which, what, when, where, why, how, how much, how many, how long, how far, how old, तो इस प्रकार से ये पूरा आपके सामने दिया दे रखा है, पूरा पेज है, इसको थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा और इसको अपनी नोटबुक के अंदर नोट कर लीजिएगा और इन वर्ड्स को याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो डब्ल्यू एच वर्ड्स है ये आपके हर टेंस में काम आएंगे, क्योंकि interrogative sentence तो सभी में बनाने हैं, तो फिर ये अत्यंत काम आएंगे। इसके अलावा जो आपके कंप्रीहेंशन वाला सवाल आता है, पैसेज वाला सवाल आता है, उसमें प्रश्नों को समझने में ये आपकी काफ़ी मदद करेंगे। तो इस प्रकार से आपको अभ्यास करना है इसका। अभी ये प्रेजेंट सिंपल का सेकंड वीडियो था, अब इसके बाद प्रेजेंट सिंपल का थर्ड वीडियो आएगा जो कि अंतिम होगा, जिसके अंदर हम नेगेटिव इंट्रो नेगेटिव इंट्रोगेटिव के बारे में पढ़ेंगे और इसके अलावा एग्ज़ाम में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, उनके पहचानने का क्या फॉर्मूला होता है, क्या तरीका होता है, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।